दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि टाईबीम से पहले कैसे ईंट का सोलिंग करें, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे मिट्टी बहुत ज़्यादा भर दिया गया है। इसके वजह से यहाँ जो कि मिट्टी को इस प्रकार से कटिंग करके निकाला जा रहा है, यानी कि जहाँ पे दीवार होंगे वहाँ पे इस प्रकार से मिट्टी को आपको कटिंग करनी है दोस्तों। और इसके बाद इस पर सोलिंग होती है। और सोलिंग किस प्रकार से होती है दोस्तों, जैसे कि इस पिलर से इस पिलर आपको एक दीवार देनी है, तो इस दीवार में आपको यहाँ पर दोस्तों मैं दिखाऊंगा आपको, वीडियो में आप बने रहिए। और आप अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ भी एक दीवार है, उस पिलर से जो यहाँ पे मजदूर के पीछे जो एक पिलर है और एक आगे पिलर है, तो इस उस पिलर से इस पिलर के बीच में यहाँ पे मिट्टी को खाली किया जा रहा है, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं दोस्तों। ठीक है, इस तरह से आपको खाली कर लेना। अब यहाँ पर भी देख पा रहे हैं इस मजदूर ने जो अपनी कुदाली को पकड़ी है और इस पिलर से इस पिलर के बीच, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मिट्टी पहले खाली किया गया, उसके बाद इस पर दोस्तों हम एक रद्दे सोलिंग डालेंगे, एक ही रद्दा दोस्तों, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है। और जब आप मिट्टी खाली कर लें तो उस पर हल्का हल्का जो मिट्टी की है किसी प्रकार से आप पिटाई कर ले और उसके बाद इस प्रकार से आप यहाँ पे सोलिंग कर सकते हैं अपने घर के नक्शे के हिसाब से, जिस प्रकार से जहाँ पे आपकी दीवार है पहले मेजरमेंट करें, यानी कि मापी करें दोस्तों। मापी करने के बाद इस प्रकार से आप यहाँ पे सोलिंग कर लें एक रद्दा ईंट का। और इस पर दोस्तों जब सोलिंग हो जाए तो इस पर आसानी से आप घोल लगा ले सीमेंट का और उस पर आप सरिया बांध के ढलाई कर सकते हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, वो जो कि है ये एक बेडरूम है हमारा और ये हॉल एरिया है। और ये जो कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये हॉल एरिया है। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ये जो कि अभी ये जो गड्ढा हुआ है ये हमारा किचन है दोस्तों, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे नक्शा बनाया गया है और नक्शे के हिसाब से दोस्तों यहाँ पे सोलिंग किया जा रहा है। और जो मेरे आप उंगली देख रहे हो, इस उंगली में भी एक ही बेडरूम है, जो कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ इसकी वजह से आपको पता नहीं चलती है, तो ये भी एक बेडरूम है। अब आप देखेंगे कि सोलिंग हो चुका है। सोलिंग होने के बाद दोस्तों यहाँ सीमेंट का घोल लगा दिया गया है, जो कि ईंट इधर उधर घिसके नहीं, इसके लिए। तो इस पर आप घोल लगा लें इस प्रकार से। और अगर आपकी मिट्टी ज़्यादा भरी गई है तो आपको इस प्रकार से खाली करनी पड़ती है, और मिट्टी अगर आपकी बराबर में है तो दोस्तों आपको खाली नहीं करनी पड़ती है, उस पर हल्का फुल्का आप ठोक के दोस्तों जो मतलब एक रद्दा सोलिंग करके इस प्रकार से सीमेंट का घोल लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा comment बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आप लोग comment नहीं करते हैं दोस्तों, मैं इस चैनल पे जो कि है construction लाइन की सारी वीडियो लाता रहता हूं, तो आपको अगर construction लाइन की वीडियो देखना पसंद है या फिर आप देखते हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सीमेंट का भी घोल लग चुका है, जो कि हमारा सोलिंग है कि मतलब कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोगों ने यहाँ पे घर के नक्शे के हिसाब से दोस्तों यहाँ पे मिट्टी को पहले निकाला, चूंकि यहाँ पे मिट्टी ज़्यादा भर दी गई थी और मिट्टी निकालने के बाद हम लोगों ने यहाँ पे सोलिंग की और जो कि सीमेंट का है घोल इस पर लगाया हुआ है। यानी कि दोस्तों मेरे कहने का मतलब आपके नक्शे यानी कि ड्राइंग के हिसाब से जिस प्रकार से आपकी दीवार है वहां से उस प्रकार से आप मेजरमेंट करें और उस प्रकार से मिट्टी को इस तरह से खाली करना। अगर मिट्टी आपकी ज्यादा भरी गई है तो, और मिट्टी आपकी अगर ज्यादा नहीं भरी गई है तो फिर भी आपको मेजरमेंट करना है अपने नक्शे के हिसाब से और इस प्रकार से आपको सोलिंग करना है एक रदा। उसके बाद जब सोलिंग हो जाए तो आप इसमें सीमेंट का घोल लगा दें, ताकि जो आपकी मतलब जो नक्शे के हिसाब से मेजरमेंट करना आपको जरूरी होता है, क्योंकि दोस्तों आपका रूम छोटा हो बड़ा हो ऐसा ना हो, इसलिए आप मेजरमेंट करें, एक रदा सोलिंग करें। उसके बाद दोस्तों उस पर घोल लगा के सरिया बांध के इस प्रकार से आप ढलाई कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, जो कि इस घर की जो नक्शा जिस हिसाब से थी उस हिसाब से यहाँ पे सोलिंग किया गया, फिर इस पर सरिया बांधा गया दोस्तों, और फिर ये ढलाई के लिए तैयार हो चुका है। और आपने अगर हमारी ये वाली वीडियो नहीं देखी है जो कि आप स्क्रीन में देख रहे हो, तो इस डिजाइन को देखना चाहते हो, इस वीडियो को देखना चाहते हो तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, लास्ट में इसका लिंक है कि आपको मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।